अरे भाई प्यास लगी है, आप भी पी लो। पानी को लेकर बड़ी सारी थ्योरीज हैं, आपने सुना ही होगा। खाने के बिना तो हम जिंदा फिर भी रह सकते हैं, लेकिन पानी के बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकते। आखिर पानी को लेकर इतनी सारी थ्योरीज क्यों हैं? बड़े-बड़े दिग्गजों ने पानी को लेकर बहुत कुछ कहा है कि हमें पानी कैसे पीना चाहिए, कब पीना चाहिए, खाने के बाद पानी पीना चाहिए या फिर नहीं पीना चाहिए। आखिर ये सारी थ्योरीज सही हैं या फिर नहीं? आज के वीडियो में इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं और इन सभी थ्योरीज को दूर भगाते हैं और सच जानते हैं फैक्ट्स के साथ। चलिए, हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हैं आप सब? I hope all of you are good. मैं हूं जी आपकी Dietitian.Drhappy। आप में से बड़े सारे लोगों का बड़ा कॉमन सा बिलीफ है, यानी कि विश्वास है कि जब भी हम खाने के ऊपर से पानी पीते हैं तो वो हमारे स्टमक के एसिड यानी कि H C L hydrochloric acid को डिसॉल्व कर देता है, डाइल्यूट कर देता है, जिसकी वजह से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि पाचन क्रिया स्लो डाउन हो जाती है और ख़राब हो जाती है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये सारी की सारी थ्योरीज गलत हैं। अब इसके लिए आपको तीन चीज़ों की नॉलेज होनी बड़ी ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले कि जब भी हम कोई चीज़ ऊपर से लेते हैं, जब भी हम कोई लिक्विड ऊपर से इनटेक करते हैं, यानी कि आप अपने माउथ से उसे अंदर की तरफ लेकर जा रहे हो, आपकी बॉडी प्रोड्यूस नहीं कर रही है, तो वो आपके स्टमक के एसिड का बाल भी बांका नहीं कर सकती। अब ये कैसे हुआ, ये आपको ये मैम बताएंगे। तो अब थोड़ा सा पीछे चलते हैं, अपनी टेंथ क्लास के साइंस के ऊपर चलते हैं, जिसमें हमने पढ़ा था कि जब हमारा खाना डाइजेस्ट होता है तो उस टाइम पर हमारे स्टमक में अकेला एच सी एल यानी कि एसिड ही नहीं होता, बल्कि उसके साथ और भी बहुत सारे एंजाइम्स हमारे स्टमक में प्रोड्यूस होते हैं जो हमारे खाने को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने का काम करते हैं।
और जिनकी वजह से जो हमारा खाना है वो अच्छी तरह से डाइजेस्ट और एब्जॉर्ब होता है और उसके बाद हमारी पूरी बॉडी में ब्लड के थ्रू सर्कुलेट हो जाता है और हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। और इसके साथ ही आपने पीएच के बारे में भी ज़रूर पढ़ा होगा। अब जो हमारे स्टमक का एसिड है यानी कि HCl है, उसका पीएच होता है 1.5 से 3.5 के बीच, और जो हमारा पानी है उसका पीएच होता है 6.8 से 7 या फिर 7.12 तक का। और इसका मतलब कि जो हमारा पानी है वो 10 गुना ज़्यादा डाइल्यूटेड फॉर्म में है एसिड के। और अगर आप खाना खा रहे हो उस टाइम पर अगर आप पानी को कंज्यूम कर रहे हो तो आपको कम से कम 10 गुना ज़्यादा पानी पीना पड़ेगा अपने स्टमक के एसिड को डाइल्यूट करने के लिए। मतलब आपको लीटरों में पानी पीना पड़ेगा। आप कह सकते हैं कि आपको 10 गिलास पानी के पीने पड़ेंगे या 15 गिलास पानी के पीने पड़ेंगे, और हम जानते हैं कि इतना पानी पीना पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए एक गिलास पानी का पीने से आपके स्टमक के एसिड को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो अब समझे, यानी कि हमारे स्टमक में तेजाब का एक सैलाब होता है। जब हम खाना चबाते हैं तो एसिड की सिक्रीशन होती है, जब हमें भूख लगती है तो एसिड की सिक्रीशन होती है, जब खाने की खुशबू आती है तब एसिड की सिक्रीशन होती है, और जब हम खाना खाकर बस करते हैं तब एसिड की सिक्रीशन होती है। तो हर टाइम पे एसिड की सिक्रीशन इंक्रीज होती है। तो एक या दो गिलास पानी के हमारी स्टमक के एसिड को डाइल्यूट नहीं करने वाले। और दूसरी चीज़, जब हम खाने के साथ या फिर खाने के ऊपर से पानी पीते हैं तो वो हमारे खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं, ताकि हमारा खाना जल्दी से टूटे और उसके बाद हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब होने लगे। आपने अब एक चीज़ तो नोटिस की ही होगी, जितने भी बच्चे छोटे होते हैं वो हमेशा खाने के बीच में पानी पीते हैं और खाने के बाद भी पानी पीते हैं, और उनका digestion, उनका डाइजेस्टिव process हम लोगों से बड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, क्योंकि वो खाने के साथ अपने लिए एक पाथ भी बनाते हैं ताकि उनका खाना ईजिली उनके स्टमक से उनकी छोटी आंतड़ियों यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में जा सके। इसीलिए आपको भी खाने के साथ और खाने के बाद अगर आप पानी पीते हैं तो आराम से पीना चाहिए, बेझिझक होके पीना चाहिए।
बिकॉज़ पानी हमारी ज़िंदगी में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आप सभी जानते हैं कि हमारी बॉडी 75% तक पानी से बनी हुई है और सबसे ज़्यादा पानी हमारे ब्लड में पाया जाता है। तो अगर आप पानी कम्प्लीटली नहीं पिएंगे, आपका ब्लड प्रॉपरली सर्कुलेट नहीं कर पाएगा, dehydration हो जाएगी, जिसकी वजह से न्यूट्रिएंट्स आपके सेल्स के पास एनर्जी लेकर नहीं जा पाएंगे। तो इसीलिए पानी को ज़रूर पीजिए। अब ये सारी की सारी थ्योरीज को दूर भगाइए कि इस टाइम पर पानी पीना चाहिए, इस टाइम पर नहीं पीना चाहिए। जब आपका दिल करे आपको पानी पीना ही चाहिए और कोशिश करिए कि 12 से 15 गिलास पानी आप डेफिनेटली कंज्यूम करें। एक एडल्ट की बात करें तो एक एडल्ट की बॉडी लगभग 60% पानी से बनती है और वहीं पर एक छोटे से बच्चे का शरीर 75% पानी से बनता है। और अगर हम बुज़ुर्ग की बात करें तो उनकी बॉडी में लगभग 50% तक पानी प्रेजेंट होता है। तो इसीलिए पानी हम लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब खाने और पानी को लेकर एक और बहुत ही मेजर डिफरेंस है। जब हम खाने की बात करते हैं तो खाने की पाचन क्रिया अलग होती है, उसका डाइजेस्टिव process अलग है पानी के कंपैरेटिव। जब हम खाना कंज्यूम करते हैं तो वो हमारे स्टमक में छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाता है और उसके बाद वो स्मॉल इंटेस्टाइन में चला जाता है, जहाँ पर जाकर वो एब्जॉर्ब होता है। लेकिन पानी की जब हम बात करते हैं तो पानी सबसे पहले डाइजेस्ट नहीं होता, पानी हमारी बॉडी में डायरेक्टली एब्जॉर्ब होता है, क्योंकि जब हम लिक्विड इंटेक कर रहे हैं, प्लेन लिक्विड इंटेक जिसके अंदर कुछ भी नहीं होता, तो वो डायरेक्टली हमारे स्टमक को पास आउट कर जाता है और सीधा स्मॉल इंटेस्टाइन में चला जाता है। वो डिपेंड करता है सिर्फ सिचुएशंस के ऊपर कि आपका पेट खाली है या फिर नहीं। जैसे जब हमने सुबह उठकर पानी पिया, एक गिलास या फिर दो गिलास, वो हमारे स्टमक से डायरेक्टली पास आउट होकर स्मॉल इंटेस्टाइन में चला जाएगा। वहाँ पर जाकर 90% एब्जॉर्ब हो जाएगा और जो 10% बचा वो लार्ज इंटेस्टाइन में चला जाएगा। जितना एब्जॉर्ब होना होगा एब्जॉर्ब हो जाएगा और बाकी एक्सक्रीट हो जाएगा। लेकिन वहीं पर जब हम पानी को खाने के बीच में या फिर खाने के बाद लेते हैं तो उस टाइम पर जो उसका एब्जॉर्प्शन process है वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, क्योंकि आपके स्टमक में ऑलरेडी खाना है और ब्रेन को मालूम है कि पहले खाना आया है, तो इसीलिए वो खाने को ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है। और जब आप पानी को पीते हो तो पानी को रास्ता नहीं मिल पाता आगे जाने के लिए, क्योंकि आपका खाना पच रहा होता है, तो इसीलिए उस टाइम पर आपका पानी आपके स्टमक में रहता है, आप कह सकते हैं 45 मिनट तक।
और जब आपका खाना वहाँ से स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है तो उसके साथ फिर आपका पानी वहाँ से स्मॉल इंटेस्टाइन और उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन में चला जाता है। आप कह सकते हो कि पाँच मिनट से लेकर दो घंटे तक का टाइम लगता है पानी को सिचुएशंस के अकॉर्डिंग हमारी पूरी बॉडी में एब्जॉर्ब होने के लिए। और जब आप खाने के साथ या ऊपर से लेते हो तो ये आपकी पाचन क्रिया को फास्ट करता है, ना कि स्लो डाउन करता है। Now some healthy tips to drink water for healthy body. Number one, आपको हमेशा सुबह उठकर एक warm glass of water definitely consume करना चाहिए बिकॉज वो आपके ऑर्गन्स की एक्टिविटी को इंक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी इंक्रीज हो जाता है। नंबर टू, आपको खाने से हमेशा थर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट से पहले एक गिलास पानी का डेफिनेटली कंज्यूम करना है, क्योंकि वो आपके digestion process को इंक्रीज कर देता है। लेकिन अगर आपको भूख लगी है तब आपको पानी को नहीं पीना चाहिए, बिकॉज वो कई लोगों में नोजिया, एसिडिटी की दिक्कत भी लेकर आ जाता है। नंबर थ्री, जब भी आप शावर लेने जाते हैं, नहाने जाते हैं, तो उससे पहले हमेशा एक गिलास पानी का डेफिनेटली कंज्यूम करें, बिकॉज वो आपकी बॉडी के टेम्परेचर को बैलेंस में लेकर आता है और आपके ब्लड प्रेशर को भी कम कर देता है। तो जिन लोगों को हाई बीपी का इशू होता है तो वो डेफिनेटली नहाने से पहले एक गिलास नॉर्मल पानी का डेफिनेटली कंज्यूम करें। एंड नंबर फोर, आपको सोने से पहले हमेशा एक गिलास पानी का लेना ही है, ताकि रात को जो भी आपकी बॉडी में रिपेयरिंग process चल रहा है तो उस टाइम पर आपकी बॉडी डिहाइड्रेट ना हो। और मॉर्निंग में जब आप वॉशरूम यूज़ करते हैं तो उस टाइम पर आपके यूरिन का कलर इतना ज़्यादा येलो ना हो, ताकि आपकी बॉडी रात को डिहाइड्रेट हो चुकी है। एंड लास्ट कि आपको हर दो घंटे के बाद एक गिलास पानी का डेफिनेटली कंज्यूम करना है, चाहे आपको प्यास लगी हो या फिर ना लगी हो, क्योंकि दो घंटे में हमारी बॉडी में काफ़ी हद तक जो पानी है सेल्स ले चुके होते हैं, तो उसके बाद dehydration के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। इसीलिए एवरी टू आवर्स के बाद आपको एक गिलास पानी का ज़रूर कंज्यूम करना है। I hope guys this video may be beneficial for you and may add a little value in your life. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, share और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और आप पानी के बारे में क्या सोचते हैं, आप खाने के बाद पानी पीते हैं या फिर नहीं, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन पर लिखकर ज़रूर बताना। और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप लोगों तक ज़रूर पहुंचे। I'll meet you in the next video. Till then, take care, be safe and bye-bye.
And for customization of any diet plan, you can visit my website, that is www.dietitiandrhappy.com, जहां पर जाकर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको किस तरह का Diet Plan चाहिए, आपकी बॉडी टाइप के अकॉर्डिंग आपको उस तरह का Diet Plan मिल जाएगा। And don't forget to subscribe my channel. Bye.